स्टार प्लस के सीरियल पंड्या स्टोर में वो हो गया जिसका फैंस को बहुत लंबे समय से डर था। धवल और नताशा अब हो जाएँगे अलग। धवल और नताशा का अब हो जाएगा डिवोर्स। यही तो अमरीश भाई कब से चाहते थे। वो तो हमेशा से यही चाहते थे कि धवल और नताशा जल्द से जल्द अलग हो जाएँ और उनकी माँ भी यही चाहती थी और बस वो हो गया। भगवान ने उनकी सुन ली। धवल ने नताशा को लाकर डिवोर्स पेपर्स हाथ में दिए हैं और नताशा से कहा है कि नताशा, ये रहे डिवोर्स पेपर्स, अब तुम इन पर साइन कर देना। तुमने क्या कहा था? जब से मैं तुम्हारी ज़िंदगी में आया हूँ, तुम तुम्हारी ज़िंदगी में मनहूसियत बढ़ गई है तो बस अब मैं उस मनहूसियत को मिटाना चाहता हूँ। पहली बार में जब घर वाले ये सुनते हैं तो एकदम चौंक जाते हैं। कई घर वाले ऐसे भी होते हैं जो धवल को रोकने की कोशिश करते हैं ऐसा करने से, लेकिन फिर कई घर वाले ऐसे भी हैं जो बहुत खुश हैं, जैसे कि अमरीश भाई। धवल पूरे परिवार को अपना साइड समझाता है कि वो नताशा से अलग क्यों होना चाहता है। नताशा धवल की ये बात सुनकर बहुत चौंक जाती है, लेकिन अब जिस चीज़ का फैसला हो चुका है उसे बदला तो नहीं जा सकता ना। नताशा बहुत ज़्यादा टूट जाती है ये सुनकर कि धवल उससे अलग होना चाहता है, क्योंकि नताशा तो धवल से बहुत प्यार करती है और धवल भी नताशा को कहीं ना कहीं बहुत चाहता है, लेकिन अब अपने परिवार की वजह से वो नताशा से अलग होना चाहता है। इसलिए नताशा भी एक पल के लिए कुछ नहीं सोचती, सीधा पेन लेती है और डिवोर्स पेपर्स पर साइन कर देती है। उसके बाद धवल को मुंह तोड़ जवाब देने के बाद वो उन पेपर्स को धवल के मुंह में फेंक देती है। घर में सभी घर वाले ये सारा तमाशा देखते हैं, ये देखते हैं कि धवल और नताशा किस तरह एक दूसरे के लिए बने हैं और फिर भी अब कुछ मजबूरियों के चलते अलग होना चाहते हैं, अपनी अपनी जिद लेकर बैठे हैं। लेकिन आपको क्या लगता है, क्या इनका सच में डिवोर्स होगा? क्या ये दोनों सच में अलग हो जाएंगे जो एक दूसरे से इतना प्यार करते हैं? हमें कमेंट सेक्शन में लिख के ज़रूर बताइएगा। वीडियो पसंद आया हो तो लाइक बटन पर क्लिक करना बिल्कुल ना भूलें, साथ ही चैनल को सब्सक्राइब भी कर लें।